Hello everyone, आप सभी का फिर से एक बार स्वागत है आपके अपने चैनल Somesh Singh chemistry पर। देखिए, हम लोगों ने यहाँ पर एक सीरीज स्टार्ट किया है जिसमें हम लोग PYQ डिस्कस कर रहे हैं, जो आपके board exam, approaching board exam जो आपका आने वाला है उसके संबंधित जो भी आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है वो हम यहाँ पर एक एक करके डिस्कस कर रहे हैं। आज हमने यहाँ पर अपना पहला चैप्टर लिया है जो आपका Class 12th का सेकेंड चैप्टर है, क्योंकि पहला चैप्टर आपका क्या हुआ है वो रिड्यूस हो गया, सिलेबस से हट गया है। Class 12th का फर्स्ट चैप्टर है sexual reproduction in flowering plant, sexual reproduction in flowering plant, sexual reproduction in flowering plant. अब ये चैप्टर देखिए मैंने आपको पढ़ाया भी है, पहले भी पढ़ाया हुआ है, ऐप पर भी पढ़ा हुआ है। हमें इसमें क्या करना है कि हमें इस पूरे इस पूरे सीरीज में हमें सिर्फ PYQ डिस्कस करना है कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जो आपके मल्टीपल टाइम्स रिपीट हुए हैं उन्हें हम यहाँ, यहाँ पर क्या करेंगे, एक एक करके डिस्कस करेंगे। इस सीरीज में हम लोग डिस्कस करेंगे आपका एमसीक्यू रहेगा, एमसीक्यू क्वेश्चन रहेंगे, वेरी शॉर्ट क्वेश्चन रहेंगे, शॉर्ट क्वेश्चन रहेंगे और लॉन्ग क्वेश्चन रहेंगे। जब आप ये सारे क्वेश्चन डिस्कस कर लोगे तो आप देखोगे कि आपका ऑलमोस्ट जो सिलेबस है, ऑलमोस्ट सिलेबस जो है इस पर्टिकुलर सब्जेक्ट का वो क्या हो जाएगा, कंप्लीट हो जाएगा। तो आप लोग पेन कॉपी के साथ बैठिए और हम लोग यहाँ पर एक एक करके क्वेश्चन को यहाँ पर डिस्कस कर रहे हैं। सबसे पहले मैं शुरुआत करूंगा एमसीक्यू टाइप क्वेश्चन से। पहला हमारा जो होगा वो क्या होगा, एमसीक्यू टाइप क्वेश्चन। एमसीक्यू का मतलब होता है मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन। आपको एक क्वेश्चन दिया रहेगा, उसके आपके मल्टीपल ऑप्शन रहेंगे, आपको ऑप्शन देख करके टिक करना है। तो यहाँ पर हमारा पहला क्वेश्चन है, in an angiospermic plant stamen are. पहला क्वेश्चन हमारा क्या है, हम लोग क्वेश्चन लिखेंगे और उसका सीधा आंसर लिखेंगे। क्वेश्चन हमारा क्या है, in an angiospermic plant, in an angiospermic plant stamen are, stamen are. यह है हमारा क्वेश्चन। हमसे क्या पूछ रहा है कि जो एंजियोस्पर्मिक प्लांट होते हैं उनमें स्टेमन को हम लोग क्या बोलते हैं, स्टेमन क्या है। तो देखिए स्टेमन हमारे होते हैं, स्टेमन में आपके दो पार्ट होते हैं, एक होता है आपका एंथर और एक होता है आपका फिलामेंट। एक क्या होता है, फिलामेंट। स्टेमन को ही हम लोग बोलते हैं एंड्रोशियम, स्टेमन को ही हम लोग क्या बोलते हैं, एंड्रोशियम। और ये होता है हमारा मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट। क्या होता है, मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट। ये क्या है हमारा मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट। अगर आप इसका स्ट्रक्चर देखेंगे, अगर आप इसका यहाँ पर स्ट्रक्चर देखेंगे तो आपको कुछ ऐसा स्ट्रक्चर देखने को मिलता है, आपको कुछ ऐसा स्ट्रक्चर देखने को मिलता है। ये वाला पार्ट है फिलामेंट ये क्या है आपका? फिलामेंट वाला पार्ट है और इसको हम लोग बोलते हैं एंथर। ये है एंथर। नेचर में कैसा होता है? नेचर में ये बाइलोब्ड होता है। देखिए हम लोग देखिए क्वेश्चन आपसे क्या पूछा गया था, सिंपल सा क्वेश्चन है कि in an angiospermic plant stamen are. अब वर्ड स्टेमन आ गया है तो इससे संबंधित जो भी बातें रहेंगी हम यहाँ पर कर लेंगे, क्योंकि ऐसे ही करके आपका एक बार फिर से क्विक रिवीजन हो जाएगा। एंथर आपका कैसा होता है? बाइलोब्ड होता है, डाइथिकस होता है और टेट्रास्पोरेंजिएट होता है। क्या होता है? बाइलोब्ड, डाइथिकस, टेट्रास्पोरेंजिएट और tetragonal in shape, tetragonal in shape. तो आपसे ये क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है कि एंथर की क्या प्रॉपर्टी होती है, तो आप कहोगे बाइलोब्ड होगा, डाइथिकस होगा, टेट्रास्पोरेंजिएट होगा और टेट्रागोनल इन शेप होगा। एंथर जो है यही फर्टाइल पार्ट है। ये क्या है आपका? फर्टाइल पार्ट आपका जो है स्टेमन में एंथर है। फिलामेंट आपका स्टेराइल पार्ट है, फिलामेंट आपका स्टेराइल पार्ट। फर्टाइल स्टेराइल से यहाँ पर मतलब क्या है कि जो आपके मेल गैमेटोफाइट होंगे उनको प्रोड्यूस करने में यहाँ पर एंथर का रोल है और यहाँ पर फिलामेंट का कोई भी रोल नहीं है। फिलामेंट का इतना सही काम है कि ये एंथर को एक मैकेनिकल सपोर्ट दे रहा है, उस एंथर को होल्ड किए हुए। तो ये हमारा पहला क्वेश्चन यहाँ पर कंप्लीट हो गया कि in angiospermic plant stamen, stamen are, आप यहाँ पर क्या आंसर दोगे? Male reproductive organ. अब देखिए हमारा यहाँ पर सेकंड क्वेश्चन जो है, हमारा यहाँ पर सेकंड क्वेश्चन है the outermost and innermost wall layer of microsporangium in an anther are respectively. देखिए क्वेश्चन हम लोग यहाँ पर लिख रहे हैं, क्वेश्चन हमसे पूछा जा रहा है, हमें बताना है outermost and innermost, outermost and innermost layer of, outermost and innermost layer of microsporangium, innermost layer of microsporangium in an anther are. आपको पता है कि जो माइक्रोस्पोरेंजियम होता है वो चार लेयर से बना होता है। कितने लेयर से बना होता है? चार लेयर से, जिसमें सबसे बाहर होती है एपिडर्मिस, एपिडर्मिस सबसे बाहर, एपिडर्मिस के बाद होती है इंडोथीशियम, इंडोथीशियम, उसके बाद आपकी होती है मिडिल लेयर, उसके बाद क्या होती है आपकी मिडिल लेयर, और सबसे अंदर होती है आपकी टेपेटम। सबसे अंदर आपकी क्या होती है? टेपेटम। तो ये जो आपका ऑर्डर लिखा हुआ है ये आउट, आउटसाइड टू इनसाइड है। क्या है आपका? आउटसाइड से इनसाइड, बाहर से अंदर की तरफ जो आपका ऑर्डर होता है ये होता है epidermis, endothecium, middle layer, tapetum. हमसे क्या पूछा जा रहा है कि outermost and innermost layer of microsporangium in an anther are. तो आपका आंसर होगा यहां पर, आंसर आपका होगा epidermis, epidermis and tapetum, epidermis and tapetum. ये हमारे पहले दो क्वेश्चन थे। इसके बाद हम लोग आगे बढ़ रहे हैं, हम लोग यहाँ पर बात कर रहे हैं कि यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है a typical angiosperm embryo sac at maturity is. देखिए हम हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, ये सब बहुत ही आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस चीज़ को आप नोटिस करिएगा क्योंकि ये बार बार क्वेश्चन आपसे रिपीट होते रहते हैं। इस चैप्टर की यही एक खासियत है कि यहाँ पर क्वेश्चन जो है बहुत ही लिमिटेड हैं और बहुत बार बार उनका क्या होता है, रिपीटिशन होता रहता है। तो ये सारे क्वेश्चन को आप ध्यान से थोड़ा सा आप देखिएगा। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है यहाँ पर कि a typical angiosperm embryo sac at maturity is. Question आपका क्या है, क्वेश्चन है आपका, देखिए मैं सारे ऑप्शन नहीं लिख रहा हूं आपको, मैं वही आंसर बता रहा हूं जो आपका एग्जैक्ट आंसर, क्योंकि अगर हम सारे आंसर लिखेंगे तो इतने कम समय में हम इतने, इतना सारा क्वेश्चन आपको करवा नहीं पाएंगे, इसलिए हम यहाँ पर ऑप्शन नहीं लिख रहे हैं, सीधा आपका आंसर लिख रहे हैं। ड्यूरिंग, आपसे क्वेश्चन क्या पूछा जा रहा है, a typical angiosperm embryo sac at maturity is. Question क्या है, typical angiosperm embryo sac at maturity is, at maturity is. देखिए यहां पर क्या होता है कि जब आपसे एम्ब्रियो सैक पूछा जाएगा, जब आपसे एम्ब्रियो सैक पूछा जाएगा तो उसमें हमें सेल, उस, उसमें हमें सेल और न्यूक्लियस बताने होते हैं कि कितने सेल और कितना न्यूक्लियस वाला स्टेज है आपका एम्ब्रियो सैक। तो इसका आंसर आपको बिल्कुल रटा होना चाहिए, आंसर आपको रटा होना चाहिए, seven celled, seven celled and eight nucleated, seven celled and eight nucleated condition हमारी होती है, seven celled and eight nucleated condition हमारी होती है। बार बार मैं रिपीट कर रहा हूं, क्या होती है आपकी seven celled and eight nucleated condition. ये क्वेश्चन ऐसा है नहीं किसी भी एग्जाम में जो आपके ट्वेल्थ से रिलेटेड हो उसमें पूछा ना जाता हो इस चैप्टर से, इतना ये आपको मैं बता रहा हूं, ये फाइव स्टार क्वेश्चन है, बार बार आपसे रिपीट होता रहता है, तो इसको आपको बिल्कुल रटा होना चाहिए। ये क्वेश्चन आपको क्या होना चाहिए, रटा होना चाहिए। क्वेश्चन आपसे ये पूछा गया था 2019 में, 2019 में पूछा गया है, 2016 में पूछा गया है। क्वेश्चन आपसे पूछा गया है 2019 में और 2016 में। अब हम लोग बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर हमारा है the antipodal cells are those which are present at. Question हमारा क्या है, the antipodal cells are those which are, which are present at. Question आपसे क्या पूछ रहा है कि the antipodal cells are those which are present at, मतलब हमें बताना है, देखो होता क्या है कि एम्ब्रियो सैक के पास दो एंड होते हैं। अगर आप एम्ब्रियो सैक का डायग्राम देखेंगे, एम्ब्रियो सैक का अगर आप मैं यहाँ पर डायग्राम बनाऊं तो यहाँ पर दो एंड होते हैं। एक होता है आपका चलेजल एंड, और दूसरा होता है आपका micropylar end, micropylar end. Chalazal end पे ऊपर आपके तीन सेल्स होंगी जिनको हम लोग बोलते हैं एंटीपोडल सेल, बीच में दो पोलर न्यूक्लियाई आपके और नीचे दो सिनर्जिड सेल, नीचे दो सिनर्जिड सेल, और सिनर्जिड सेल के जस्ट पीछे होती है एक आपकी लार्ज एग सेल। तो ये आपका डायग्राम किसका है, मैच्योर एम्ब्रियो सैक का, मैच्योर एम्ब्रियो सैक का डायग्राम है। ये है आपकी एंटीपोडल सेल्स, ये भी बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट डायग्राम है आपका, बार बार मैं यहाँ पर बनाऊंगा। ये आपकी है पोलर न्यूक्लियाई, ये क्या है आपके पोलर न्यूक्लियाई, ये आपका एग सेल है और नीचे यहाँ पर दो आपके क्या है, सिनर्जिड सेल, सिनर्जिड सेल। बहुत ही स्कोरिंग चैप्टर है ये, बहुत ही छोटा चैप्टर है, बहुत ही स्कोरिंग चैप्टर है, बहुत ज़्यादा आपको ना दिमाग लगाना है, थोड़ा बहुत आपको याद करना पड़ सकता है। वो बायोलॉजी के साथ हमेशा रहता है कि आपको याद करना ही पड़ता है, हर चीज़ यहाँ पर आप समझ नहीं सकते। तो देखिए दो यहाँ पर एंड है, एक चलेजल एंड है, एक, एक माइक्रोपाइलर एंड है। क्वेश्चन आपसे क्या पूछा जा रहा है कि the antipodal cells are those which are present at, मतलब कहाँ पर प्रेजेंट है। तो आप यहाँ डायग्राम देके शांति डायग्राम देके आप इजीली बता सकते हैं कि एंटीपोडल सेल्स कहाँ प्रेजेंट है, चलेजल एंड में प्रेजेंट है। कहाँ प्रेजेंट है, चलेजल एंड। तो आंसर आपका होगा चलेजल एंड। अब यहीं से एक क्वेश्चन आपका और बन सकता है कि सिनर्जिड सेल्स, अब यही अगर आपसे पूछ लिया जाए कि the synergid cells are those which are present at, तो आप बताएंगे कि सिनर्जिड सेल कहां पर है, तो आपका सिनर्जिड सेल कहां पर है, माइक्रोपाइलर एंड पर है। कहां पर है आपके, माइक्रोपाइलर एंड पर। अगर आपको एक एक कॉन्सेप्ट, एक एक चीजें आपको याद है तो यहां पर आंसर करने में कोई भी दिक्कत नहीं होनी चाहिए। अब यहां पर हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, transfer of pollen grain from the anther to the stigma of another flower of same plant is called. हाँ, ये यहां पर आप थोड़ा सा, अब हम लोग पॉलिनेशन के क्वेश्चन भी यहां पर आने आपके स्टार्ट हो गए हैं। क्वेश्चन आपका क्या है, transfer of pollen, transfer of pollen, transfer of pollen from, transfer of pollen from the anther to the stigma of another flower, transfer of pollen from anther to the stigma of another flower of another flower of same plant, of same plant, of same plant, of same plant is called, is called, is called. आपसे क्वेश्चन क्या पूछा जा रहा है कि transfer of pollen from anther to the stigma of another flower of same plant is called. एक कंडीशन कुछ ऐसी होगी, मान लीजिए ये आपका कोई एक प्लांट है, डायग्राम पे मत जाइएगा, थोड़ा टाइम हमें बचाना है इसलिए डायग्राम थोड़ा सा रफली ही बनाया जाएगा। बाकी हमने जब यहाँ इस, इसको डिटेल में पढ़ाया था तो मैंने आपको बहुत ही तरीके से एक एक चीज़ें बताई थी। कंडीशन आपकी कुछ ऐसी कंडीशन है, ये आपका एक प्लांट है, क्या है आपका एक प्लांट है। इसमें क्या है, इसमें दो फ्लावर हैं, दो यहाँ पर फ्लावर हैं, दोनों यूनिसेक्सुअल कंडीशन में है। दोनों किस कंडीशन में है, यूनिसेक्सुअल कंडीशन में। ये आपका मेल फ्लावर है और ये आपकी फीमेल फ्लावर है। क्योंकि हमें यहाँ पर करवाना क्या है, हमें यहाँ पर करवाना है क्रॉस पॉलिनेशन। क्या करवाना है, क्रॉस पॉलिनेशन, मतलब दो फ्लावर यूज हो रहे हैं। अगर दोनों, अगर यहाँ पर ए, दोनों, यहाँ पर एक फ्लावर में दोनों पार्ट होते, बाइसेक्सुअल कंडीशन होती, तो यहाँ पर क्या हो जाता है, आपकी ऑटोगेमी हो जाती है। यहाँ पर क्या हो जाती है, ऑटोगेमी हो जाती है। अब इस क्वेश्चन में क्या कह रहा है, transfer of pollen grain from anther to the stigma of another flower. मतलब इस फ्लावर से, इस मेल फ्लावर से आपका क्या निकले, पॉलन ग्रेन निकले, और इसी प्लांट के फीमेल फ्लावर पे क्या कर जाए, इसी प्लांट के फीमेल फ्लावर पे क्या कर जाए, लैंड कर जाए। तो यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, transfer of pollen from anther to the stigma of another flower of same plant. मतलब ये आपको सेम प्लांट पकड़ना है यहाँ पर। सेम प्लांट का मतलब क्या है कि प्लांट आपका एक है, उसी एक प्लांट के दो फ्लावर के बीच में पॉलिनेशन हो रहा है। इस कंडीशन को बोलते हैं गीटोनोगैमी। क्या बोलते हैं, गीटोनोगैमी। क्या बोलते हैं आपका, गीटोनोगैमी। ये ना तो कंप्लीटली ट्रू पॉलिनेशन, ये आपका ना तो कंप्लीटली ऑटोगेमी है और ना ही कंप्लीटली क्या है आपकी ये जीनोगैमी है, ना ही ये, ये आपका ट्रू क्रॉस पॉलिनेशन नहीं है। इस बात को आपको यहाँ पर ध्यान देना है। It is not true cross pollination, it is not true cross pollination. ये पूरी तरीके से क्रॉस पॉलिनेशन नहीं है। जो आपका ट्रू क्रॉस पॉलिनेशन होता है उसको हम लोग बोलते हैं जीनोगैमी। क्या बोलते हैं, जीनोगैमी। तो देखिए तीन प्रकार के पॉलिनेशन होते हैं। सबसे पहले यहाँ पर आप पॉलिनेशन के टाइप समझ लीजिए। इसी तरीके से हम क्वेश्चन को यहाँ पर डील करेंगे। कोई भी क्वेश्चन आएगा उसके आगे पीछे का भी हम थोड़ा बहुत देखेंगे। पॉलिनेशन बेसिकली आपके तीन टाइप के होते हैं। पहला है आपका ऑटोगेमी, पहला क्या है ऑटोगेमी, दूसरा क्या है गीटोनोगैमी, दूसरा क्या है आपका गीटोनोगैमी, और तीसरा क्या है जीनोगैमी। तीसरा क्या है जीनोगैमी। इसी एक डायग्राम से हम चीज़ों को समझ लेते हैं। अगर मान लीजिए यहाँ पर कोई एक ऐसा फ्लावर हो, यहाँ पर कोई एक ऐसा फ्लावर होता जिसके पास दोनों पार्ट होते, मेल और फीमेल। क्या होता कि मान लीजिए ये कोई फ्लावर मैं यहाँ पर बना रहा हूँ, ये मैंने एक फ्लावर आपका बनाया है, बाइसेक्सुअल कंडीशन में ये फ्लावर है। किस कंडीशन में फ्लावर है आपका, बाइसेक्सुअल कंडीशन में ये आपका एक फ्लावर मैंने यहाँ पर आपके लिए बना दिया है। अब इस फ्लावर के मेल पार्ट से, इस फ्लावर के मेल पार्ट से पॉलन रिलीज हो और इसी फ्लावर के स्टिग्मा मतलब फीमेल पार्ट का जो आप फीमेल जो आपका रिप्रोडक्टिव ऑर्गन है उसके एक पार्ट यहाँ पर स्टिग्मा पर जाकर के लैंड कर जाए, इस कंडीशन को हम लोग बोलते हैं ऑटोगेमी। क्या बोलते हैं, ऑटोगेमी। ऑटोगेमी ही आपका क्या है, ये है ट्रू सेल्फ पॉलिनेशन। क्या है, true self pollination, true self pollination.
ये हो गया आपका सेल्फ पॉलिनेशन। दूसरा मैंने आपको कंडीशन गीटोनोगैमी यहाँ पर समझा दी है। तीसरी कंडीशन होती है जीनोगैमी। तीसरी कंडीशन क्या होती है? जीनोगैमी। जीनोगैमी की जो यहाँ पर करेक्टर है वो क्या होता है कि यहाँ पर दो फ्लावर होते हैं, दो अलग-अलग प्लांट पे। दो फ्लावर कहाँ पर होंगे? दो अलग-अलग प्लांट पे होंगे और उनके बीच में क्या होगा? उनके बीच में आपका ट्रांसफर होगा। उनके बीच में आपका यहाँ पर ट्रांसफर होगा किसका? पॉलन का ट्रांसफर आपका होगा उनके बीच में। वो होता है आपका ट्रू क्रॉस पॉलिनेशन। क्या होता है? True cross pollination. अब यहां पर आपका नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है pollen grain of flower do not transfer to the stigma due to some barrier और due to natural barrier present between androecium and gynoecium. देखिए यहां पर एक कंडीशन आ गई है। ये क्वेश्चन थोड़े से आपके अलग टाइप के क्वेश्चन होते हैं क्योंकि थोड़ा आपको यहाँ पर फंसाने की कोशिश करता है एग्जामिनर। ये सब चीज़ें आपको थोड़ा सा बहुत ही डिटेल तरीके से पढ़ने की ज़रूरत है कि आप, अगर आपकी तैयारी अच्छी रहेगी तो आप किसी भी क्वेश्चन में फंसोगे नहीं, किसी भी क्वेश्चन में फंसोगे नहीं। वन वर्ड कराने का बेसिक पर्पज़ ये है कि आप वन वर्ड से ही काफ़ी मार्क्स गेन कर सकते हो। वन वर्ड से ही आप काफ़ी मार्क्स गेन कर लोगे, उससे आपका कॉन्फिडेंस भी बढ़ेगा, उससे आपका कॉन्फिडेंस भी बढ़ेगा। और मैं आपको उसके आसपास की चीज़ें भी बता रहा हूँ जिससे आपका लॉन्ग क्वेश्चन भी तैयार होता रहेगा। क्वेश्चन क्या है? Pollen grain of flower do not transfer to the stigma. Pollen grain, pollen grain of flower do not, pollen grain of flower do not transfer to stigma, pollen grain of flower do not transfer to stigma due to some barrier, due to some barrier, due to some barrier or due to natural barrier present between androecium and gynoecium, or due to natural barrier, natural barrier present between, present between, due to natural barrier present between androecium and gynoecium, androecium and gynoecium, androecium and gynoecium. As a result, self-pollinated, self-pollination does not occur. As a result, as a result, as a result, self-pollination, self pollination does not occur, does not occur, as a result self pollination does not occur, this is called, this is called, this is called. अब देखिए क्वेश्चन इतना लंबा चौड़ा लिख दिया है, इसका मतलब कुछ भी नहीं, अभी आपको मैं समझाऊंगा, आप बहुत ही आसानी तरीके से समझ जाएंगे। देखा है क्या रहा है कि pollen grain of flower do not transfer to stigma due to some barrier और due to natural barrier present between androecium and gynoecium, as a result self pollination does not occur. मतलब क्या कह रहा है कि एक बाइसेक्सुअल कंडीशन में आपका फ्लावर है, एक बाइसेक्सुअल कंडीशन में आपका फ्लावर है, ये कुछ उसकी कंडीशन है, ये क्या है उसकी कुछ कंडीशन है, ये है फ्लावर आपका। कह क्या रहा है कि इस आपके एंड्रोशियम और गाइनोशियम पार्ट के बीच में कोई बैरियर है, कोई क्या है बैरियर है, जिसकी वजह से यहाँ पर सेल्फ पॉलिनेशन नहीं हो पा रहा है, यहाँ का पॉलन जो है वो यहाँ पर रीच नहीं कर पा रहा है स्टिग्मा पर। इस कंडीशन को हम लोग क्या बोलते हैं, तो इस कंडीशन को हम लोग बोलते हैं हर्कोगैमी। क्या बोलते हैं, हर्कोगैमी। क्या है ये, हर्कोगैमी। हर्कोगैमी बेसिकली क्या करता है कि जो आपका पॉलन है, पहली बात देखिए सेल्फ पॉलिनेशन तभी होता है जब फ्लावर बाइसेक्सुअल कंडीशन में होता है। जब फ्लावर किस कंडीशन में होता है, बाइसेक्सुअल कंडीशन में होता है। बाइसेक्सुअल कंडीशन का मतलब होता है, सबसे पहले आप ये समझ लीजिए कि बाइसेक्सुअल कंडीशन बोलते किसको हैं। बाइसेक्सुअल कंडीशन बोलते हैं जब मेल और female, male and female reproductive parts, reproductive parts, reproductive parts present on same flower, present on same flower. आप यहाँ पर डायग्राम में देख सकते हैं आसानी से कि जो आपका मेल पार्ट है इसको हम लोग एंड्रोशियम बोलते हैं, स्टेमन बोलते हैं, जो आपका फीमेल पार्ट जिसे हम गाइनोशियम या फिर कार्पेल या पिस्टिल बोलते हैं, ये दोनों पार्ट अगर सेम, सेम ही फ्लावर में है तो इस कंडीशन को हम लोग बोलते हैं बाइसेक्सुअल कंडीशन। क्या बोलते हैं, बाइसेक्सुअल कंडीशन। बाइसेक्सुअल कंडीशन में मोस्ट प्रेफरेबली जो है वो सेल्फ पॉलिनेशन होता है, जो है आपका सेल्फ पॉलिनेशन ज्यादा प्रेफर होता है। लेकिन हर्कोगैमी एक तरीके से क्या है कि एक डिवाइस की तरह काम कर रहा है जो सेल्फ पॉलिनेशन को यहां पर होने से रोकेगा, जो यहां पर सेल्फ पॉलिनेशन को रोकेगा और प्रमोट करेगा, और प्रमोट करेगा क्रॉस पॉलिनेशन को। किसको प्रमोट करेगा, क्रॉस पॉलिनेशन को। तो ये टर्म आपको याद रखना है हर्कोगैमी, थोड़ा सा, क्योंकि ये, ये सारे क्वेश्चन आपको जल्दी मिल, मिलेंगे नहीं, क्योंकि ये आपके सारे क्वेश्चन आपको जल्दी मिलेंगे नहीं। ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया था 2017 में। कब से आपसे पूछा गया था ये क्वेश्चन? 2017 में, 2017 में ये आपसे क्वेश्चन पूछा गया है। अब यहां पर हमसे नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा जा रहा है डबल फर्टिलाइजेशन मींस। क्वेश्चन हमसे क्या पूछा जा रहा है? Double fertilization means, most important topic of this chapter, double fertilization. Long question में भी आपसे पूछा जाता है, लॉन्ग क्वेश्चन में भी आपसे पूछा जाता है। तो यहां पर हमारा क्वेश्चन क्या है? Double fertilization means. Double fertilization का मतलब क्या होता है?
डबल फर्टिलाइजेशन मीन्स अभी आपको मैं बिल्कुल इजी तरीके से समझा दूंगा। क्वेश्चन है आपका, देखिए ये आपका एक तरीके से एमसीक्यू के साथ साथ आपका शॉर्ट क्वेश्चन या फिर आप इसको अपने लैंग्वेज में लॉन्ग क्वेश्चन में भी आ जाए तो मैं भी आपको करवाऊंगा, वहां पर कैसे लिखना है वो मैं आपको बताऊंगा। क्वेश्चन आपका क्या है, डबल फर्टिलाइजेशन मीन्स, ये आपका क्वेश्चन है डबल फर्टिलाइजेशन मीन्स। इसके मैं ऑप्शन यहां पर लिखूंगा, इसके ऑप्शन मैं यहां पर लिखूंगा जिससे आप थोड़ा कंपेयर कर पाए। पहला ऑप्शन है the fusion of two male gamete with egg. पहला ऑप्शन क्या है, the fusion of two male gamete with egg. पहला ऑप्शन ये है आपका, the fusion of two male gamete with egg. Second option आपका यहां पर है, सेकंड ऑप्शन आपका यहां पर है one male gamete fuse with the egg and the other with secondary nucleus, and the other with secondary nucleus. पहला ऑप्शन क्या था आपका, the fusion of male gamete with egg. Second second option आप क्या है, one male gamete, one male gamete fuse with egg, fuse with egg and the second male gamete, and the second male gamete fuse with, fuse with secondary nucleus, secondary nucleus. तीसरा ऑप्शन आपका यहां पर है, तीसरा ऑप्शन यहां पर क्या है, one male gamete fuse with egg and other with synergid. Third option आपका क्या है, one male gamete, one male gamete fuse with egg, fuse with egg, one male gamete fuse with egg and other with synergid, and other with synergid. ये थर्ड ऑप्शन था। और लास्ट ऑप्शन आपका है all of the above. Last क्या है आपका, ऑल ऑफ the above. तो सबसे पहले हम इसकी टर्मिनोलॉजी पकड़ते हैं कि डबल फर्टिलाइजेशन का मतलब क्या है। दो टर्म है, एक है डबल, दूसरा है फर्टिलाइजेशन। डबल का मतलब है आपका दो और फर्टिलाइजेशन का मतलब होता है फ्यूजन। फर्टिलाइजेशन का मतलब क्या होता है, फ्यूजन, या इसी को हम लोग बोलते हैं सिनगैमी। क्या बोलते हैं, सिनगैमी। फ्यूजन किसका होगा, गैमीट्स का होगा। फ्यूजन किसका होता है हमेशा, गैमीट्स का होता है। गैमीट्स आपके क्या होते हैं, हैप्लॉइड रिप्रोडक्टिव सेल्स हैं। क्या है आपके, हैप्लॉइड रिप्रोडक्टिव सेल्स। अब देखिए जो होता क्या है कि आपके जो पॉलन होते हैं, पॉलन क्या है, पॉलन आपका गैमीट नहीं है। सबसे पहले अपने दिमाग से ये बात निकाल करके फेंक दीजिए कि पॉलन आपका गैमीट है। पॉलन आपका क्या है, पॉलन आपका गैमीटोफाइट है। क्या है, गैमीटोफाइट। गैमीटोफाइट, फाइट का मतलब होता है बियरिंग। फाइट का मतलब क्या होता है, बियरिंग।
अब जो आपके गैमीट्स होते हैं वो पॉलन के अंदर होते हैं। वो कहां पर होते हैं? पॉलन के अंदर। पॉलन के अंदर जो आपका जनरेटिव सेल होता है, जनरेटिव सेल का न्यूक्लियस जो है वो माइट, वो आपका माइटो, माइटोसिस करके दो मेल गैमीट का फॉर्मेशन करेगा। फिर से सुनिए, जनरेटिव सेल का जो आपका न्यूक्लियस है वो माइटोसिस करके दो मेल गैमीट का फॉर्मेशन करेगा। तो यहां से एक बात क्लियर हो गई कि हमारे पास कितने हैं गैमीट हैं, दो मेल गैमीट हैं। कितने गैमीट हैं? दो मेल गैमीट हैं। अब दो मेल गैमीट है, इसका मतलब क्या है कि दो जगह फ्यूजन होगा। कहां पर फ्यूजन होगा? दो जगह फ्यूजन होगा। तो सबसे पहले हम यहाँ पर एक डायग्राम ड्रॉ करेंगे, किसका? एम्ब्रियो सैक का। एम्ब्रियो सैक आपका क्या है? वो है आपका फीमेल गैमीटोफाइट। क्या है आपका? Female gametophyte. मैंने अभी इसके पहले भी यहाँ पर ये डायग्राम बनाया था, ये डायग्राम हमने यहाँ पर इसके पहले भी बनाया था, ध्यान से आप देखिएगा। ये है आपका एंटीपोडल सेल, जिससे हमें कोई मतलब नहीं है फर्टिलाइजेशन में। क्या है एंटीपोडल सेल? ये है आपका पोलर न्यूक्लियाई। ये क्या है आपका पोलर न्यूक्लियाई। ध्यान दीजिएगा, अभी आपको बातें एकदम क्लियर हो जाएंगी। ये है आपका एग सेल, एग सेल, या इसी को हम लोग कहेंगे फीमेल गैमीट। क्या है आपका? फीमेल गैमीट, फीमेल गैमीट। और ये है आपका सिनर्जिड सेल, सिनर्जिड सेल। दो चीज़ों से हमें यहाँ पर कोई मतलब नहीं है। एक, हमें एंटीपोडल सेल से फर्टिलाइजेशन में कोई मतलब नहीं है, मतलब फ्यूजन के अगर हम देखें पर्पस से तो हमारा यहाँ पर कोई मतलब नहीं। बाकी इनका एक स्पेसिफिक रोल होता है। जैसे सिनर्जिड सेल का रोल क्या है कि जो पॉलन ट्यूब बन रही है उसको केमिकल्स के थ्रू अट्रैक्ट करते हैं अपनी तरफ। दूसरा आपका सिनर्जिड सेल है। फ्यूजन के पर्पस से हमें यहाँ पर ना तो सिनर्जिड सेल से कोई भी हमारा वास्ता है, ना ही एंटीपोडल सेल से वास्ता है। तो आप यहाँ पर एक चीज़ आप आसानी से समझ सकते हैं कि अगर मैं कह रहा हूँ एग सेल फीमेल गैमीट है, तो एक male gamete, one male gamete जो है, वन मेल गैमीट जो है, ये किसके साथ फ्यूज करेगा? ये फ्यूज करेगा किसके साथ? एग सेल के साथ। किसके साथ फ्यूज करेगा? एग सेल के साथ। इसको थोड़ा सा अलग तरीके से लिखते हैं। दो में से एक मेल गैमीट जो है, दो में से वन मेल गैमीट जो है, वन मेल गैमीट जो है, ये किसके साथ फ्यूज करेगा आपका? एग सेल के साथ, एग सेल के साथ। और क्या बनेगा यहां पर प्रोडक्ट? प्रोडक्ट हमेशा बनेगा जाइगोट। क्या बनेगा आपका प्रोडक्ट? जाइगोट। तो पहला तो आपका हो गया। एक जो आपका डबल फर्टिलाइजेशन में हमने एक जगह देख लिया कि यहां पर फ्यूजन हो रहा है। अब दूसरा हमारे लिए समझने वाली बात है, दूसरा क्या होता है कि जो ये दो पोलर न्यूक्लियाई होती हैं ये फ्यूज करके आपस में बनाती हैं सेकेंडरी न्यूक्लियस। क्या बनाती हैं? Secondary nucleus. क्या बनाएंगी? Secondary nucleus. तो आपको स्ट्रक्चर, जब ये दोनों स्ट्रक्चर आपके फ्यूज हो जाएंगे तो आपको कुछ ऐसा देखने को मिलेगा। इसको हम लोग बोलते हैं, अब हम लोग इसको क्या बोलेंगे? अब इसको हम लोग पोलर न्यूक्लियाई नहीं बोलेंगे, अब इसको हम लोग बोलेंगे सेकेंडरी न्यूक्लियस। तो सेकेंड जो आपका फर्ट-, जो आपका फ्यूजन होगा वो कहां पर होगा? तो जो आपका सेकेंड मेल गैमीट है, ये नंबर के बेसिस पे हम नहीं कर रहे हैं, मतलब दो है तो एक आपका किससे फ्यूज हो रहा है, एग सेल से, तो दूसरा ऑटोमेटिकली किससे फ्यूज होगा, सेकेंड मेल गैमीट जो है, सेकेंड मेल गैमीट जो है ये फ्यूज करेगा सेकेंडरी न्यूक्लियस से। किससे फ्यूज करेगा, सेकेंडरी न्यूक्लियस से। और यहाँ पर जो प्रोडक्ट बनेगा वो होता है एंडोस्पर्म। क्या होता है, एंडोस्पर्म। तो आपके लिए डबल फर्टिलाइजेशन में क्या क्या चीज इंपॉर्टेंट है, तो आपके लिए डबल फर्टिलाइजेशन में सबसे पहले तो इसका क्या पूरा जो आपका मैकेनिज्म है कि पहला मेल गैमीट किससे फ्यूज कर रहा है, एग सेल से, दूसरा मेल गैमीट किससे फ्यूज कर रहा है, सेकेंडरी न्यूक्लियस से। सेकेंडरी न्यूक्लियस का फॉर्मेशन कैसे होता है, तो आप कहोगे जब पोलर न्यूक्लियाई आपस में फ्यूज हो जाती हैं तो क्या बनाती हैं, सेकेंडरी न्यूक्लियस। और यहाँ पर जो समझने की चीज है, जाइगोट डिप्लॉइड होता है। जाइगोट कैसा होता है, डिप्लॉइड होता है। इंडोस्पर्म आपका क्या होता है, ट्रिप्लॉइड होता है, थ्री एन होता है। इंडोस्पर्म क्या होगा आपका, three N. Most important question, ये भी आपसे पूछा जा सकता है कि इंडोस्पर्म की प्लॉइडी क्या है, तो इंडोस्पर्म क्या होता है आपका, ट्रिप्लॉइड होता है। जाइगोट कैसा है आपका, डिप्लॉइड है। आपसे ये पूछा जा सकता है कि इसको किसने डिस्कवर किया था, double fertilization was first discovered by, ये क्वेश्चन ये भी आपका यहाँ पर आ जाएगा कि who discovered, who discovered double fertilization, who discovered double fertilization, तो आप कहोगे एस जी नवाज़चिन। क्या कहोगे, एस जी नवाज़चिन। तो ये सारे क्वेश्चन ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट वन वर्ड क्वेश्चन है। तो देखिए एक क्वेश्चन से कितने क्वेश्चन आपके निकल के आ रहे हैं। अगर आपसे शॉर्ट में पूछा जाएगा, शॉर्ट में कहेंगे आपसे कि डिफाइन करिए डबल फर्टिलाइजेशन, तो आप कह नहीं दोगे कि दो मेल गैमीट जो होते हैं उसमें से एक फ्यूज कर जाता है किसके साथ, एक फ्यूज कर जाता है आपका यहाँ पर एग सेल के साथ और बनाता है जाइगोट। वहीं दूसरा किसके साथ फ्यूज कर जाएगा, दूसरा फ्यूज कर जाएगा सेकेंडरी न्यूक्लियस के साथ और बनाएगा इंडोस्पर्म। इस तरीके से आप, तो आप हम लोग यहाँ पर क्या करते हैं, अपना देख लेते हैं, ऑप्शन चेक कर लेते हैं। पहला क्या है, the fusion of two male gamete with egg. क्या दोनों मेल गैमीट एक के साथ फ्यूज कर रहे हैं, तो ये आपका क्या हो जाएगा, रॉन्ग हो जाएगा, ये हमारा आंसर नहीं होगा, क्योंकि एक मेल गैमीट फ्यूज कर रहा है एक सेल के साथ, दूसरा फ्यूज कर रहा है सेकेंडरी न्यूक्लियस के साथ। सेकंड ऑप्शन आप पढ़िए, one male gamete fuse with egg and the second male gamete fuse with secondary nucleus, बिल्कुल सही ऑप्शन है आपका ये, तो इसका आंसर क्या होगा, सेकंड। तीसरा हम लोग बार चेक कर लेते हैं अपनी फॉर्मेलिटी के लिए, one male gamete fuse with egg and other will synergy, synergy के साथ कोई फ्यूजन नहीं होगा, ये भी ऑप्शन गलत है और ये भी ऑप्शन गलत है। तो आपका करेक्ट आंसर क्या होगा, करेक्ट आंसर होगा आपका सेकंड। देखिए क्वेश्चन आपका एक था, एक क्वेश्चन से हमने कम से कम तीन क्वेश्चन यहाँ पर देखे और आपको मैंने तरीका बताया कि क्या कैसे किस तरीके से हमें चीज़ों को रिप्रेजेंट करना है। इसी आपको फॉर्मेट में देना होता है जब शॉर्ट आंसर आपसे पूछा जाए। उसमें बहुत ज़्यादा आपको लिखने की जरूरत नहीं है, वहाँ पेज नहीं भरना होता, वहाँ आपको बिल्कुल अप टू द पॉइंट चीज़ें लिखनी होती है बोर्ड एग्जाम में। आप ग्रेजुएशन का पेपर नहीं लिख रहे हैं कि आपको वहाँ पर छत्तीस पन्ने कॉपी भरनी है, बस केवल अप टू द पॉइंट अगर आपका आंसर रहेगा तो आप you will get complete marks, वहाँ पर आपके नंबर नहीं कटेंगे। इस तरीके से आपको चीज़ों को लेना है। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्या है यहाँ पर हम लोग देख लेते हैं। Process of double fertilization occurs in, process of double fertilization occurs in, ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया है चार बार। ये क्वेश्चन आपसे पूछा कितने बार गया है? चार बार, 2006, 2008, 2014, 2016। तो ये कितना इंपॉर्टेंट है वो आप इसी समझ लीजिए। 2008, 2006, 2014 और 2016, चार बार क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि the process of, the process of double fertilization occurs in, occurs in. देखिए जब हम प्लांट ग्रुप की बात करते हैं तो हम एल्गी से शुरुआत करते हैं। प्लांट ग्रुप की जब हम बात करते हैं तो एल्गी से शुरुआत करते हैं। तो एल्गी के बाद आपका ब्रायो आया, ब्रायो के बाद टेरिडो आया, टेरिडो के बाद जिम्नो आया, जिम्नो के बाद क्या आया आपका, जिम्नो के बाद आपका आया एंजियोस्पर्म। देखिए समझने की कोशिश करिएगा कि सबसे पहले क्या होता है, एल्गी होती है आपकी, क्या होती है, एल्गी होती है आपकी। एल्गी के बाद आया आपका ब्रायोफाइट्स, ब्रायोफाइटा, फिर आया आपका टेरिडोफाइटा, टेरिडोफाइटा, उसके बाद आया आपका जिम्नोस्पर्म, जिम्नोस्पर्म, और सबसे बाद में आया आपका एंजियोस्पर्म। तो आप इस सीक्वेंस के बेसिस पे आप एक चीज बता सकते हैं कि ये मोस्ट प्रिमिटिव है। ये क्या है, मोस्ट प्रिमिटिव है, सबसे प्राचीन है, सबसे प्राचीन है, सबसे कम एडवांस कौन सा एल्गी है। एंजियोस्पर्म क्या है, मोस्ट एडवांस्ड है, क्या है, मोस्ट एडवांस्ड है। और करंटली एंजियोस्पर्मिक प्लांट क्या है, वो रूल कर रहे हैं, ये आपके लिविंग वर्ल्ड को क्या कर रहे हैं, वो रूल कर रहे हैं आपके एंजियोस्पर्मिक प्लांट। डबल फर्टिलाइजेशन के आप बारे में आपको एक चीज याद रखनी है, ये केवल और केवल कैरेक्टर किसका है, ये केवल और केवल सोल कैरेक्टर है ये एंजियोस्पर्मिक प्लांट का। केवल एंजियोस्पर्मिक प्लांट ही है जो डबल फर्टिलाइजेशन को परफॉर्म करते हैं। तो इसका आंसर क्या होगा, आंसर होगा angiospermic plant, angiospermic plant. Angiosperm को छोड़ करके बाकी किसी भी प्लांट ग्रुप में, बाकी किसी भी प्लांट ग्रुप में आपको डबल फर्टिलाइजेशन देखने को नहीं मिलने वाला है। ये बात आप अपने दिमाग में अच्छे से डाल लीजिए। अब एक क्वेश्चन आपका यहां पर पूछा गया है कि father of Indian embryology is called, father of Indian embryology पूछा जा रहा है, father of Indian embryology, father of Indian embryology, इसका आंसर होगा आपका पंचानन महेश्वरी साहब। क्या इसका आंसर क्या होगा, Panchanan Maheshwari, professor Panchanan Maheshwari, professor पंचानन, पंचानन माहेश्वरी, ये इसका आंसर होगा, प्रोफेसर पंचानन माहेश्वरी। ये इलाहाबाद यूनिवर्सिटी के छात्र रह चुके हैं, belongs to university of Allahabad, university of Allahabad. इनकी लिखी हुई कई किताबें देश विदेश में पढ़ी जाती हैं। इन्होंने एम्ब्रियोलॉजी की समझ को भारत में विकसित किया है। तो देखिए ये आपके कुछ एमसीक्यू टाइप क्वेश्चन थे जो हमने यहाँ पर देखे, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट आपके रिसेंट ईयर में बार-बार पूछे गए हैं। इसके बाद हम लोग देखेंगे वेरी शॉर्ट टाइप क्वेश्चन। क्या देखेंगे? वेरी शॉर्ट टाइप क्वेश्चन जो आपके वन, वन मार्क्स में आपसे पूछे जाते हैं। जिसमें पहला क्वेश्चन है, what is the function of floral whorls, what is the function of floral, floral whorls, what is the function of floral whorls. Question मैं, मैं यहाँ पर लिख रहा हूं, क्वेश्चन है आपका what is the function of floral whorls. देखिए जब आप पार्ट देखते हैं फ्लावर में, आप देखते हैं तो आपको चार पार्ट देखने को मिलेगा। चार पार्ट, सेपल, पेटल, स्टेमन और कार्पेल या फिर पिस्टल। चार पार्ट आपको देखने को मिलता है। अगर मैं एक फ्लावर का डायग्राम मैं फिर से बनाऊं, बनाने की कोशिश करूं, अगर मैं फ्लावर का डायग्राम फिर से बनाने की कोशिश करूं तो आपको यहाँ पर चार पार्ट देखने को मिलेंगे। चार पार्ट आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे, जिसमें सेपल रहेगा आपका, सेपल रहेगा, पेटल रहेगा, क्या रहेगा, सेपल रहेगा। ये आपका एक फ्लावर का डायग्राम मैंने बनाया हुआ है। इस पार्ट को हम लोग बोलते हैं सेपल। ये सारी चीज़ें आपकी यहाँ पर रिवाइज होती हुई चल रही हैं। अगर आपसे फ्लावर का डिटेल स्ट्रक्चर पूछ ले तो आपको यही स्ट्रक्चर बनाना है। ये आपका सेपल है, ये पेटल है, ये पार्ट क्या है, ये आपका थैलेमस वाला पार्ट है, थैलेमस। ये स्टाक है, ये क्या है आपका स्टाक है। इस प-, इस पूरे पार्ट को जहां पर सेंटर में है, इस पूरे पार्ट को हम लोग क्या बोलते हैं, इस पूरे पार्ट को हम लोग बोलते हैं कार्पेल या फिर इसी को हम लोग बोलते हैं पिस्टिल। क्या बोलते हैं, कार्पेल या फिर पिस्टिल। और इस पूरे पार्ट को, इस पूरे पार्ट को हम लोग बोलते हैं स्टेमन। क्या बोलते हैं, स्टेमन। अब हमसे इस क्वेश्चन में बेसिकली पूछा क्या जा रहा है, हमसे इस क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि ये जो सेपल और पेटल है इसका फंक्शन क्या है, सेपल और पेटल का फंक्शन क्या है। तो होता क्या है, देखिए दो फंक्शन यहाँ पर आपके होंगे, दो फंक्शन, क्योंकि आपको शॉर्ट आंसर है ये आपका, तो आपको दो फंक्शन है आपको बता, मैं यहाँ पर बता रहा हूँ, यही आपको लिखने हैं, टू फंक्शन आपको लिखने हैं। पहला फंक्शन होता है they protect the, they protect the flower, They protect the flower during bud stage, during bud stage. पहला फंक्शन आपका क्या है? They protect the flower during bud stage. और दूसरा फंक्शन क्या है? They attract pollinators, they attract pollinators. पहला फंक्शन आपका क्या है? They protect the flower during bud stage. और दे, और सेकंड फंक्शन आपका क्या है? They attract the pollinators. अब आप बात को समझिए कि जो ये सेपल वाला पार्ट है, जो ये सेपल वाला पार्ट है, ये होता है ग्रीन कलर का। किस कलर का होगा आपका? ग्रीन कलर का होगा। और जो ये पेटल वाला फ्लावर होगा, पेटल वा-, पेटल वाला जो पार्ट है, ये कलरफुल होता है नेचर में। कैसा होता है? कलरफुल होता है। अगर आप एक फ्लावर को यहाँ पर आप ऑब्जर्व करें, एक फ्लावर को अगर आप ऑब्जर्व करते हैं बड स्टेज में, बड स्टेज का मतलब होता है जब वो फ्लावर पूरी तरीके से मैच्योर नहीं है, उसके पार्ट बाहर से विजिबल नहीं होते, उसके पार्ट क्या होते हैं, बाहर से विजिबल नहीं होते, तो आपको कुछ ऐसा देखने को मिलता है। कुछ फ्लावर आपको ऐसा देखने को मिलेगा, सारे पार्ट उसके अंदर ढके होंगे, सारे कुछ आपको ऐसा देखिए इस प्रकार से आपको देखने को मिलेगा, सारे पार्ट उसके अंदर ढके होंगे, केवल बाहर आपको सेपल्स की कवरिंग दिखेगी। क्या दिखेगी? बाहर आपको सेपल्स की कवरिंग दिखेगी। ये फ्लावर पूरी तरीके से मैच्योर है, इसमें आप देखिए तो ये सेपल वाला पार्ट नीचे की तरफ है, ये जब इसको इस तरीके से ढक लेगा, इसको इस पूरे पार्ट को इस तरीके से ढक लेगा, तो उसको हम लोग बोलते हैं बड स्टेज। क्या बोलते हैं? बड स्टेज। मतलब फ्लावर क्या है, अभी इमेच्योर है, इमेच्योर है। तो इस इमेच्योर कंडीशन में, इमेच्योर का मतलब क्या है कि अंदर जो है आपके एंड्रोशियम गाइनोशियम का डेवलपमेंट चल रहा है, अंदर आपके एंड्रोशियम और गाइनोशियम का डेवलपमेंट चल रहा है, मतलब सेंसिटिव पीरियड। क्या है? सेंसिटिव पीरियड है। अब इस सेंसिटिव पीरियड में कोई भी इंजरी ना हो जाए, कोई भी मैकेनिकल इंजरी ना हो जाए किसको, रिप्रोडक्टिव पार्ट्स को, उसके लिए कौन प्रोटेक्ट कर रहा है? उसके लिए यहाँ पर कवरिंग बना के रखा है किसने? सेपल ने। किसने बना के रखा है? सेपल ने यहाँ पर बाहर से कवरिंग बना के रखा है। इसीलिए पहला हमने यहाँ पर क्या फंक्शन लिखा है? They protect the flower during bud stage, they protect the flower during bud stage. और दूसरा फंक्शन मैंने यहाँ पर लिखा हुआ है दे अट्रैक्ट पॉलिनेटर्स। तो ये फंक्शन किसका हो गया? अगर ये मैं ऊपर वाला बात करूं कि they protect the flower during bud stage, तो आप कहोगे ये रिलेटेड है सेपल्स से। किससे रिलेटेड है? सेपल्स का फंक्शन है ये। और दूसरा क्या है? They attract pollinators, they attract pollinators. अब मैंने क्या बताया कि सेपल्स ग्रीन कलर के होते हैं, लेकिन जब आपका फ्लावर पूरी तरीके से मैच्योर हो जाता है तो आपको जो चीज सबसे बाहर सबसे ब्यूटीफुल दिखती है फ्लावर में वो होता है आपका पेटल। वो क्या होता है आपका पेटल होता है, क्योंकि पेटल में क्या होता है कि बहुत सारे कलरफुल पार्ट्स होते हैं, बहुत सारे आपको कलर्स मिल जाएंगे, अलग-अलग फ्लावर का अलग-अलग कलर जो है वो किसकी वजह से आ रहा है, वो आ रहा है पेटल्स की वजह से। अब आप सोचेंगे कि नेचर ने ये फ्लावर को इतना खूबसूरत बनाया, उसका जो यहाँ पर जो पूरी ब्यूटी है वो किस पे डिपेंड है, वो पेटल्स के ऊपर डिपेंड है, उनके अरेंजमेंट पे डिपेंड है, उनके कलर पे डिपेंड है। अब इसको इतना ब्यूटीफुल बनाने की जरूरत क्या है, इतना कलरफुल बनाने की जरूरत क्या है? नेचर चाहती तो इसको भी ग्रीन कलर का बना देती, लेकिन जो हमारे इन्वायरमेंट में जो पॉलिनेटर्स है, फॉर एग्जांपल मैं अगर हनी बी की बात करूं या कोई और इंसेक्ट है जो लाइट को डिटेक्ट कर सकता है, वो इस ब्यूटी को देख करके, इस फ्लावर को की ब्यूटी को देख करके इसकी तरफ अट्रैक्ट होता है, इसकी तरफ क्या होता है, अट्रैक्ट होता है, जिससे पॉलिनेशन आसानी से हो सके। तो सेकंड यहाँ पर मैंने क्या फंक्शन लिखा हुआ है, दे अट्रैक्ट पॉलिनेटर्स। तो आप समझ सकते हैं ये किसका फंक्शन है, ये फंक्शन है पेटल का। ये किसका फंक्शन है, ये फंक्शन है पेटल का। तो हमने यहाँ पर कुछ क्वेश्चन देखे हैं। आज हमारा पहला लेक्चर था, हम यहाँ पर एक नई सीरीज स्टार्ट कर रहे हैं। मैंने आपको बताया इसी तरीके से हम सारे सारे चैप्टर के क्वेश्चन करेंगे इस, इस सीरीज में विद इन वन मंथ, या आप समझ लीजिए कि 50 से 60 दिन के अंदर, या उससे कम ही समझ लेंगे, 45 दिन आप मान चलिए, 45 डेज में, 45 डेज में हम सारे चैप्टर्स को कवर करने की कोशिश करेंगे। इसी तरीके से हम क्वेश्चन को करेंगे, जिससे आपकी बोर्ड की जो ये प्रिपरेशन है, जो आपकी बिल्कुल अंतिम चरण में चल रही होगी, ये और मजबूत हो सके और आप और अच्छा परफॉर्म करें। तो आज के लिए हमारा जो, जो क्वेश्चन थे वो यहीं तक थे, फिर कल से आएंगे तो इसी के आगे कंटिन्यू किया जाएगा। तब तक के लिए जो भी पढ़ा गया उसको पढ़ते रहिए, चैनल साथ बने रहिए, प्यार बनाए रखिए।